दोस्तों, मम्मी या दादी बचपन में सोते वक्त या फिर मालिश करते वक्त नाभि में तेल लगाया करती थी। या फिर आपने कभी देखा होगा कि बच्चों को जब दादी माँ या फिर नानी जी बॉडी मालिश करती हैं तो उससे पहले नाभि में तेल लगाया करती हैं, है ना? याद आया? तो वो ऐसा क्यों करती हैं? दोस्तों, इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है। आयुर्वेद में ऐसा माना गया है कि नाभि हमारे शरीर की सभी एक्टिविटी को कंट्रोल करती है। नाभि से ही बहत्तर हजार नाड़ियाँ जुड़ी हुई है, इसलिए नाभि पर तेल लगाने से बॉडी को कई तरह से फायदा मिलता है। आज मैं आपको आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदयम और चरक संहिता के हिसाब से उनके अनुसार बताऊँगा नाभि यानी कि बेली बटन में तेल लगाने से क्या-क्या फायदे होते हैं, कौन-कौन से तेल लगाने से कौन-कौन से फायदे होते हैं। तो वीडियो से बने रहिए क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। दोस्तों, बहुत से लोगों की सबसे बड़ी परेशानी होती है होंठ फटने की। इसके अलावा जोड़ों में, कमर में दर्द रहने लगता है। फटे होंठों से छुटकारा पाने के लिए आप लिप बाम के अलावा सिर्फ रात को चार से पांच बूंद सरसों का तेल नाभि पर लगाया करें। इससे आपको फटे होंठ से छुटकारा मिल जाएगा। एड़िया फटने की समस्या होती है उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको जोड़ों में दर्द होता है, घुटनों में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है तो उससे भी आपको धीरे-धीरे छुटकारा मिलेगा। ऐसा नहीं कि नाभि में तेल लगाया और एक दो दिन में ही आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। आपको लगातार लाइफ लॉन्ग लगाना है और इसका रिजल्ट आपको धीरे-धीरे खुद में एहसास होगा। इसके अलावा रात को सोने से पहले नाभि पर सरसों का तेल इस्तेमाल करने से है ना, आंखों की रोशनी बढ़ती है। ये आंखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ऐसा करने से आंखों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, ड्राई आइज की प्रॉब्लम हो, आंखों से पानी गिरता हो, दूर पास का ना दिखता हो, आंखों में दर्द होता हो, तो इसमें भी आपको फायदा मिलेगा। इसके अलावा काफी लोग हैं जो चेहरे पे कील मुहासों से काफी परेशान रहते हैं। कील मुहासों को खत्म करने के लिए क्या क्या नहीं करते, लेकिन आप सिर्फ चार से पांच बूंद नीम का तेल नाभि पर लगाकर सोएंगे तो चेहरे के ये ब्लैक हेड्स, पिंपल्स, रिंकल्स कुछ ही हफ्तों में गायब हो जाएंगे। यकीन मानिए, इतना जबरदस्त चीज है। आपको नीम का तेल ऑनलाइन मिल जाएगा, कहीं नहीं मिले तो ऑनलाइन ले लीजिएगा, नहीं तो आसपास से किसी भी आयुर्वेदिक शॉप पर जाइएगा, वहां नीम का तेल कहिएगा, ऑर्गेनिक नीम का तेल, शुद्ध नीम का तेल, और इस तेल को घर ले आएगा और रात को सोने से पहले चार से पांच बूंद नीम का तेल नाभि में टपका दीजिए और रोजाना ऐसा कीजिए। इसे लगाने के आठ से दस दिनों में ही इसका फर्क देखने को मिलेगा। वैसे आप कितना भी ट्रीटमेंट करवा लो, क्रीम ऑइंटमेंट लगा लो, मुहासे की जो दिक्कत है वो जड़ से खत्म नहीं होती। लेकिन अगर आप नीम का तेल लगाओगे तो यकीनन आपके चेहरे से कील मुहासों की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। इससे आपका पूरा शरीर जो है डिटॉक्स हो जाता है। इसके अलावा अगर आपको सॉफ्ट, मुलायम और बेबी स्किन चाहिए, निखरी हुई और ग्लोइंग स्किन चाहिए, तो रात को सोने से पहले घी नाभि पर लगाकर सो जाए, यानी गाय का घी हो तो और भी बेहतर है। इसे लगाने से आपके चेहरे की रंगत बदल जाएगी, आपकी स्किन बच्चों की तरह सॉफ्ट और मुलायम हो जाएगी। इसके अलावा कई लोगों की स्किन जो है ड्राई होती है, स्किन रूखी हो जाती है और ड्राई स्किन की वजह से गाल, माथा, आंखें सभी जगह से स्किन जो है खींचने लगती है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता हो तो रोजाना मॉइस्चराइजर तो लगाएं ही, उसके साथ साथ रात को नाभि पर नारियल का तेल भी लगाएं। इस तरह अगर आप नारियल का तेल लगाएंगे तो स्किन जो ड्राई हो रही है वो नॉर्मल हो जाएगी और स्किन में नमी ये बनाए रखेगा। नारियल का तेल लगाना वो शुद्ध वाला। इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ कैस्टर ऑयल लगाने का। नाभि में अगर अरंडी का तेल यानी कैस्टर ऑयल को लगाएंगे तो उससे क्या-क्या फायदे होंगे। दोस्तों, अरंडी का तेल रात को नाभि में लगाने से आपको कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। तो जिनको भी कब्ज है, अपच है, पेट फूला फूला रहता है यानी ब्लोटिंग की समस्या रहती है, खाना ठीक से पचता नहीं है, पेट से संबंधित कोई समस्या है तो रात को सोने से पहले अरंडी का तेल लगाना चाहिए। इसके अलावा अगर शरीर में मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, आप मोटापा कम करना चाहते हैं ना, बेली फैट कम करना चाहते हैं तो नाभि में अरंडी के तेल को ही लगाइए। इससे आपका पाचन, डाइजेशन अच्छा होगा और मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, जिससे धीरे-धीरे आपका वजन कम होता चला जाएगा। ये बहुत ही मैजिकल है दोस्तों, आप एक बार जरूर ट्राई करके देखिए। इसके अलावा अगर आपको अंदरूनी कमजोरी है, फर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, प्रजनन क्षमता बढ़ाना चाहते हैं, है ना, कमजोर हो गई है, तो आप रात को सोने से पहले बादाम रोगन तेल या फिर शुद्ध देशी गाय का घी, दोनों में से किसी एक को लगा सकते हैं। रोजाना लगाने से प्रजनन क्षमता बढ़ती है। महिलाओं और पुरुष दोनों की ही बात कर रहा हूँ, लड़के लड़कियां दोनों ही लगा सकते हैं, दोनों को ही अंदरूनी रूप से फायदा करेगा। तो दोस्तों, नाभि में तेल लगाना आज से ही शुरू कीजिए, बहुत ही इफेक्टिव है। आपको सिर्फ इतना ही काम करना है, आपको ढेरों फायदे मिलेंगे। वीडियो ये जानकारी कैसे लेगा आप हमें कमेंट्स कर बताइएगा और जाते जाते जरूर वीडियो को लाइक करते हुए जाइएगा। तो कल एक नए वीडियो के साथ मिलता हूं, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। जय हिंद।